So now Datamatic global services limited अब देखिए सात सौ एक रुपये पिछहत्तर पैसे पर बंद हुआ है ये स्टॉक और ये हम जल्दी अपडेट इसलिए दे रहे हैं क्योंकि Q3 के नंबर्स 9 फरवरी को आने हैं, आज 8 फरवरी है, तो हो सकता है स्टॉक जो है वो आज से रिएक्ट करना स्टार्ट कर दे, तो इसीलिए यहाँ पर अपडेट देना जरूरी था मार्केट से पहले। यहाँ पर जो है अपडेट आपके सामने है। तो अभी डेटामैटिक को किस तरीके से देखें, क्योंकि मल्टी बैगर साबित हो गया है, सात गुना रिटर्न हमारा दे चुका है। अब यहाँ पर सात सौ एक रुपए पर क्या व्यू बनाए डेटामैटिक के अंदर, ये इंपॉर्टेंट है। तो पहली बात तो ज्यादातर आईटी के अंदर आप देखोगे तो Q3 भी सुस्त नजर आए, भले ही यहाँ पर मार्केट कुछ भी कहता रहे कि यस कुछ खराब नहीं हुआ या कुछ बिगड़ा नहीं, लेकिन असल में ग्रोथ जो है वो इन लाइन है, इन लाइन ग्रोथ है। सो दैट आपके सामने ये सभी स्टॉक चलते हुए नजर आए। डेटामैटिक के यहाँ पर नंबर्स कैसे आएंगे ये कह पाना बड़ा मुश्किल है, बट यहाँ पर स्टॉक कैसा है, क्योंकि हमारे लिए मल्टीबैगर साबित हो चुका है। मैं तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा इस स्टॉक को रडार पर रखे हुए हूँ, क्योंकि आपको already time to time update देते ही रहता हूँ। डेटामैटिक यहाँ से भी अच्छा खासा दम रखता है, यहाँ से भी जो सात गुना आपको रिटर्न मिला, इधर से भी आपको सात गुना रिटर्न दे देगा, कोई बड़ी बात नहीं है। उसका एक बिगेस्ट रीजन है जो कि हम डिस्कस करेंगे, बट ये आपके सामने one year candle stick chart है और यहां पर आपके सामने ये जो लाइंस आपको दिख रही है ना, ये लाइंस हम दो तीन साल से कवर कर रहे हैं। अब देखिए, मतलब है इसको कवर करना स्टार्ट किया था हमने हैप्पीएस्ट माइंड के कंपैरिजन। हैप्पीएस्ट माइंड उस वक्त इतना महंगा हो चुका था और रिटेल का जो पैसा है उधर की तरफ फ्लो ज्यादा कर रहा था, बट यहाँ पर जो है जब हम चुन रहे थे उस आईटी की रैली में कि कौन ज्यादा बेहतर है, तो सौ रुपए पर हमें ये हीरा मिला और एक समझ में आया कि उस महंगे स्टॉक को खरीदना बहुत ज्यादा रिस्की है कंपेयर टू इस सस्ते स्टॉक को खरीदना। इसके फंडामेंटल इतने कम थे, अराउंड 500-600 करोड़ का मार्केट कैप था, आज 4000 करोड़ की कंपनी बन चुकी है डेटामैटिक। नंबर्स लगातार बढ़े हैं। इस स्टॉक के बारे में अगर आपको समझना है तो जब आईटी के अंदर एक गिरावट आई थी उस वक्त का आप चार्ट देख लेना, इसका आपको समझ में आ जाएगा। इसने रत्ती भर उस गिरावट को पार्टिसिपेट नहीं किया, लगभग लगभग डेढ़ साल इसने इनलाइन एक रेंज में एक गुजार दिया और जब आईटी के अंदर आउट परफॉर्मेंस स्टार्ट करी तो उससे पहले ये चलना स्टार्ट हुआ। इतना ह्यूज यहां पर जो है कैपेसिटी रखता है। तो हमारे सामने एक मल्टी बैगर स्टॉक है जो आगे भी मल्टी बैगर रिटर्न देने के लिए तैयार है। तो अभी ना अगर आप डेटामैटिक देखें तो कुछ इस तरीके से आपको दिख रहा है और जैसा कि मैंने आपको बताया कि 600 करोड़ का मार्केट कैप था, उस वक्त कोई कवर भी नहीं करता था शायद इसे, लेकिन इसका अर्निंग पर शेयर जिस तरीके से ग्रोथ दिखा रहा था, जिस तरीके से यहाँ पर जो है इसकी valuation under valued, highly under valued, मतलब जमीन के नीचे घुसी हुई थी उस वक्त, उस वक्त इस स्टॉक को समझा।
सौ रुपए पर बहुत सारे लोग यहाँ पर जो है इसको निवेशित थे इसके अंदर और और भी ज़्यादा यहाँ पर निवेश किया। जब ये बात सुनी तो यहाँ पर मल्टी बैगर तो बना है, मल्टी बैगर तो बना है। तीन साल अगर आप देखेंगे, तीन साल में सात गुना हो गया स्टॉक, ये कोई आम बात नहीं है। और देखिए Q3 के नंबर से पहले आपको आंकड़े कुछ ऐसे दिखते हैं। पी रेशियो आपका 19.80 पर है इस वक्त, 19.80 पर है और आपका इंडस्ट्री भी 33.22 पर है, यानी कि ह्यूज वैल्यूएशन आपको पीयर कंपैरिजन अच्छे दिखाई दे रहे हैं। अंडर वैल्यूड स्टॉक है अपने पीयर कंपैरिजन। मैं चाहता भी नहीं हूं कि यहां पर जो है बहुत महंगा हो जाए स्टॉक, कोई मतलब नहीं है। फंडामेंटल ड्राइवन हो, सबका यहां पर जो है पैसा बने, धीरे धीरे लोग आए, अपना पैसा बनाएं, ज़्यादा बेहतर है। ज़रूरी ये है कि धीरे धीरे चलते जाएं, पैसा बनता चला जाए, ना कि अचानक से पैसा बिल्ड हो जाए उसके बाद हाई वैल्यूएशन को लेकर चिंता करें। तो ये सब नहीं चाहिए। ये सबसे बेहतरीन स्टॉक इस वक्त यहाँ पर नजर आता है। 190.84 का बुक वैल्यू है, अराउंड 200 का बुक वैल्यू है। और यहाँ पर जो है आप देखेंगे अपने प्राइस टू बुक वैल्यू से यहाँ पर 3.69 टाइम ही ऊपर वर्क कर रहा है। तो ऐसा नहीं है कि 15 गुना या 20 गुना अपने बुक वैल्यू से काफ़ी सारे स्टॉक वर्क कर रहे हैं, तीस तीस गुना, ऐसा यहाँ पर कुछ भी देखने को नहीं मिलता है। कंपनी के फाइनेंशियल अगर आप देखेंगे तो आपको समझ में आया है कि ग्रोथ कंपनी ने करके दिखाई है, इसीलिए यहाँ पर जो है इतना बड़ा अपसाइड हमें देखने को मिला है। और आने वाले समय में मैं जिस तरीके से इनका एआई को लेकर वर्क है, जिस तरीके से इनका पार्टिसिपेशन है IT के अंदर, वो इनको आगे लेकर जाएगा। तो अभी आपके सामने ये नंबर्स हैं, लगातार आउट परफॉर्म किया है, बट अगर आप देखें तो मार्च, मार्च से टॉप बन गया था इसका, तो 416 करोड़ की हाईएस्ट नेट सेल रिकॉर्ड करी थी। उसके बाद 391, 377, अभी Q3 के नंबर्स आने वाले हैं। यहां पर अगर ये 377 यानी कि क्वार्टर दर क्वार्टर अगर अच्छे नंबर पेश कर दे तो डेटामेटिक के लिए यहाँ पर ना बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेगा इस स्टॉक के लिए। और कहीं ना कहीं अगर ये क्वार्टर दर क्वार्टर नंबर्स आउट परफॉर्म कर गए तो यहाँ पर बहुत ही अच्छा अपसाइड हमें कहीं ना कहीं देखने को मिल सकता है। जो होल्ड कर रहे हैं बड़ा ध्यान से आप सुनिए, जो बाय करने के लिए बैठे हैं मेरे ख्याल से बहुत कुछ आपको देखने की जरूरत नहीं है। ऐसा नहीं है कि मुझे भाई इतना पैसा लगा दें। देखिए जगह जगह आपने स्टार्टअप में आप देखें न्यू एज कंपनी में लोग रिस्क लेने के लिए तैयार हैं वगैरह वगैरह। भले ही आपका यहाँ पर जो है तीन डिजिट में ये स्टॉक मिल रहा है, सात सौ रुपये मिल रहा है, बट मार्केट कैप बहुत कम है, स्मॉल कैप कंपनी है, बहुत ही अच्छा यहाँ पर जो है रिकॉर्ड है इसका। तो इस बात को आप समझिए, ज़्यादा से ज़्यादा जिस तरीके से आप आईपीओ में लॉट लेते हैं कहीं ना कहीं आपको उस तरीके से आपको देखना चाहिए, बहुत ज़्यादा नहीं, बस यहाँ पर 15 से 20 शेयर यहाँ पर जो है आ, आप चाहें अगर आपको सही समझ में आ रहा है तो यहाँ पर आप लेकर छोड़ सकते हैं। हालांकि Q3 से पहले ये करना थोड़ा सा यहाँ पर जो है काफ़ी रिस्की है, बट मेरे ख्याल से Q3 देख लीजिए, Q3 देख लीजिए, उसके बाद कोई कदम लीजिए, ज़्यादा बेहतर है। ऐसे ही नहीं टूट नहीं पड़ना है। अगर Q3 यहाँ पर जो है क्वार्टर दर क्वार्टर अच्छे नहीं आए तो कहीं ना कहीं हमें सौ रुपए की डाउन साइड भी देखने को मिल सकती है इस स्टॉक के अंदर। और बड़े मूव आते हैं इसके अंदर क्योंकि नंबर ऑफ शेयर्स कम है, मार्केट कैप छोटा है, तो बड़े मूव यहाँ पर रहते हैं। और सबसे बड़ा यहाँ पर आउट परफॉर्मेंस तब दिखाएगा जब ये अपने जो हाईएस्ट नेट सेल है 419 करोड़, जो कि मार्च में आपका देखने को मिला था, 494 करोड़ को आउट परफॉर्म कर देगा। अपने जो प्रीवियस जो हाइज हैं उसका यहाँ पर जो है रिकॉर्ड तोड़ देगा। तब यहाँ पर आप देखिएगा कि ये स्टॉक कहाँ पर जाने वाला है। नाइन्थ फरवरी कल के दिन नंबर्स आने वाले हैं। प्रॉफिटेबिलिटी कुछ इसी तरीके से है, लगातार प्रॉफिटेबिलिटी बढ़ी है। अब देखिए आपको यहाँ पर ना आपको लग रहा होगा कि अरे यार 59 60 करोड़ तो कमा रहे हैं। भाई साहब उस हिसाब से वैल्यूएशन देखिए, उस हिसाब से वैल्यू इनकी कितनी है। तो इस कंपनी का इस तरीके के नंबर्स आपको कई कंपनियों में ऐसा नहीं मिलेगा। कई कंपनियां बहुत महंगी है IT के अंदर। मेरे ख्याल से आपका डेटामेटिक पर ध्यान होना ही चाहिए। आप इस पर स्टडी कर लो। कल नंबर आने वाले, आज का टाइम है, कल का टाइम है, कल शायद मार्केट से पहले इनके नंबर आते हैं और लमसम लमसम तीन बजे के अराउंड इसके नंबर आते हैं, तो उसके ऊपर हम बात करेंगे। बट आपके पास दो दिन है, आप स्टडी कर लो इस चीज़ पर, इस स्टॉक पर, कैसे आपको यहाँ पर जो है अगर आपको अच्छा लग रहा है ये IT stock, कैसे आपको जो है एक स्ट्रेटजी बना के चलना है। अगर गिरावट आए तब क्या स्ट्रेटजी होना चाहिए या अपसाइड आए तो क्या स्ट्रेटजी होना चाहिए, ज़्यादा बेहतर है। इस स्टॉक को आप स्टडी कर लीजिए, दो दिन है अभी। अब देखिए कंपनी के ऊपर कोई कर्ज नहीं है, मार्केट कैप आपके फेवर में है, नेट सेल आपके फेवर में है, प्रॉफिट आपके फेवर में है, पी रेशियो आपके फेवर में है, पैग आप देखिए 0.82। हमेशा ध्यान रखिए 1.50 के बिलो अगर कोई पैग है किसी स्टॉक का तो ये बहुत ही गुड में आता है, बहुत ही बेस्ट में आता है। और आप देखिए 0.82 का पैग है, ये आपका मार्च 2023 के हिसाब से मार्च 2024 का आएगा और मार्च 2024 में भी इसका अच्छा रिकॉर्ड ही रहने वाला है। इसमें यहाँ पर ना कोई शक करने की बात नहीं है। सो that इस पर आप देखो तो मेरे ख्याल से इन लास्ट आपको स्टडी कर लेना चाहिए इसके ऊपर। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि आपको टूट कर खरीद लेना है। देखिए मामूली शेयर छोड़ना कोई गलत बात नहीं है। मतलब आप देखिए कि कितना महंगे महंगी जगह पर लोग निवेशित हैं। एक बार हमें ऐसी जगह पर भी निवेश कर लेना चाहिए जो कैपेसिटी रखता है, अपना कैपेबिलिटी है कंपनी के अंदर, तो उस पर यहाँ पर जो है हमारा अगर इन्वेस्ट है तो कोई गलत बात नहीं रहती है। हो सकता है कि आपको थोड़ा सा डाउन साइड दिखा दे Q3 के चलते, तो इसीलिए मैं आपसे कह रहा हूं कि Q3 के रिजल्ट आए उसको पढ़ लो सही तरीके से, उसके बाद ही कुछ रिएक्ट करो, ज्यादा बेहतर है। ये नए निवेशक के लिए, अगर कोई पुराना इन्वेस्टेड है, हटना नहीं है मेरे ख्याल से इस स्टॉक से। आप कहाँ जाओगे, आप किधर की तरफ जाओगे? जब आपको कंपनी आपको ग्रोथ दे रही है तो आपको प्रॉब्लम क्या है इस जगह पर रहने में? और आपका यहाँ पर जो है एक सस्ता मार्केट कैप है, बिल्कुल ऐसा मिलता भी नहीं है। अगर आपने निचले लेवल पर रखे हुए हैं, आप तो भाग्यशाली हैं, ये रियलिटी है। ऐसे तो मैं कभी भी कहता ही नहीं हूं कि आपने ये है आप वो है, अदरवाइज इस पर भरोसा है, इसीलिए कहीं ना कहीं आज ये सात सौ रुपये पर है। इस स्टॉक को सौ रुपए से कवर किया, पता है कि कैसा ग्रोथ इसने दिया है। अर्निंग पर शेयर जिस तरीके से रिकॉर्ड तोड़े हैं इसने, एफ आई आई आए थे एक सौ अस्सी रुपए पर, उसके बाद ये तीन सौ रुपए तक गया था ये स्टॉक, वहां पर इसने डेढ़ साल काट दिया, आपका पैसा बर्बाद नहीं हुआ। ये बहुत बड़ी बात है, ये बहुत बड़ी बात है। एक रेंज में घूमा तो ये हर स्टॉक नहीं करता है। IT stock पचास पचास परसेंट गिर गए हैं, लेकिन यहाँ पर वो चीज़ हमें देखने को नहीं मिली है। तो इस बात को आप देखिए, और वहां से भी आपका अपसाइड है। और यहाँ पर हम कवर कर रहे थे लमसम लमसम फाइव थर्टी के अराउंड। ये देखिए, ये कुछ इस तरीके से मैंने बना रखा था, और आज देखिए कहाँ पर है, हर लेवल पर आपको देखने को मिला। तो यहाँ पर क्या इंपॉर्टेंट लेवल होने चाहिए, छह सौ रुपये पहला, अगर डाउन साइड दिखाता है छह सौ रुपये, हायर साइड आपका जो आठ सौ रुपये का टॉप है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट लेवल है। आठ सौ रुपये के ऊपर चलना स्टार्ट कर देगा स्टॉक, थ्री डिजिट से फोर डिजिट में आ जाएगा। और भरोसा है कहीं ना कहीं, अगर कुछ थोड़ा सा मायूसी भी दिखाई देती है तो मेरे ख्याल से ये एक अच्छा स्टॉक तब भी रहेगा कहीं ना कहीं। आप कहाँ जाएंगे, वही तो मैं कह रहा हूं कि आप जाओगे किधर, किधर आपको जाना है। आप इनकी साइट पर जाकर रिसर्च कर लीजिए, आपको समझ में आ जाएगा कि ये कैसी कंपनी है, मैं क्या ढूंढ रहा हूं, आपको सब कुछ मिल जाएगा। इसीलिए यहाँ पर कॉन्फिडेंस इसीलिए आ रहा है कि कंपनी का काम जो है वो एक डिफरेंट लेवल पर है। आप देखेंगे तो बाकी कंपनीज जो लिस्ट हुई थी, आईपीओ आए थे IT के, उनके कंपैरिजन लाख गुना बेहतर डेटामेटिक निकला है, आगे भी निकलेगा। तो ये यहाँ पर स्टडी कर लीजिए, खरीदे बाद में, पहले स्टडी करिए। तो आपका कहना है इसके ऊपर कमेंट सेक्शन में कहिएगा, और आप तेज वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।